Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं ओवरऑल मार्केट मूवमेंट के बारे में। और यहाँ पर एक बात समझ लेते हैं कि यहाँ से फर्दर क्रैश नजर आता है मार्केट में या यहाँ से अच्छी खासी रैली नजर आती है। चार्ट पैटर्न्स कहता क्या है, यहाँ पर बैक टेस्टिंग क्या कहती है, पास्ट में जब इस तरह के पैटर्न्स बने तो उसके बाद में किस तरह की मूवमेंट निकल कर आई, सारी चीजें देखेंगे। यहाँ पर मैंने Twitter पर एक पोल भी डाला था और उसमें एक बार फीडबैक लिया था कि कौन सी वीडियो मुझे बनानी चाहिए एट this moment, जो भी अपनी एक बड़ी सी फैमिली है फॉलोअर्स के रूप में। तो यहाँ पर टाई हुआ between Asian Granito, Dan and Hathway. ये वन ऑप्शन था कि इसके ऊपर भी बननी चाहिए, एक न्यू मल्टीबैगर होना चाहिए और ओवरऑल मार्केट मूवमेंट के ऊपर होना चाहिए। तो तीनों में थर्टी थर्टी परसेंट है। फोर्थ जो एक और है कि large cap for a short term good opportunity, उसको लेकर सबसे कम यहाँ पर रेस्पॉन्स था। किसी को भी हम में से लार्ज कैप कंपनीज में जो क्विक छोटी सी एक अच्छी सी रैली होती है 15-20% की, 10% की, उसमें किसी को भी इंटरेस्ट नहीं है। मल्टीबैगर हम लोगों को चाहिए और मार्केट मूवमेंट का पता होना चाहिए और जो पुराने तीन चार अपने फंसे हुए स्टॉक्स हैं उनके ऊपर चाहिए। तो यहाँ पर सारी चीजें कवर कर लेंगे, लेकिन आज की इस वीडियो में ओवरऑल मार्केट मूवमेंट कवर करते हैं और मैं आपको एक बार कुछ अच्छी चीजें यहाँ पर दिखाता हूँ। तो मैंने इस nifty के चार्ट में यहाँ पर 300 डे मूविंग एवरेज लगाया हुआ है। 300 डे मूविंग एवरेज एक्चुअल में अपने वन ईयर से ज्यादा के पीरियड को कवर कर लेता है। तो और ये सिंपल मूविंग एवरेज मैंने लगाया है जस्ट फॉर द चेकिंग की जो अपना कंसोलिडेशन है वो प्रॉपर हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पर थ्री पॉइंट्स हैं, मीन्स थ्री पीरियड्स हैं जहां पर सेम सिमिलैरिटी नजर आती है। uh, सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ओवरऑल टॉप लेवल पर एक यहाँ पर पैटर्न बनते हुए नजर आता है कि सेम लेवल पर रेसिस्टेंस है और ये reverse head and shoulder pattern, cup with handle pattern, ये मिक्स बना हुआ होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पर ये कप विद हैंडल पैटर्न बना हुआ है और हम यहाँ पर लाइन भी ड्रॉ करने लगे तो आपको ये आसानी से नजर भी आ जाएगा। इससे पहले अगर हम इस पैटर्न को देखने लगे तो कुछ ये इस तरीके से double means complex reverse head and shoulder pattern बनता हुआ नजर आता है। बिल्कुल क्लैरिटी के साथ आपको नजर नहीं आएगा क्योंकि nifty है, nifty टॉप पर आकर इसी तरह से बिहेव करती है। और इससे पहले आ, मैं आपको एक और पीरियड दिखाता हूं, जब 2015-16 का यहाँ पर आ, मंदी आई थी तब भी इसी तरह का एक पैटर्न यहाँ पर हमें नजर आ रहा था और उस टाइम पर भी यहाँ पर ये proper cup with handle pattern इस तरीके से बना और उसके बाद में फिर ये ऊपर की तरफ रैली आई। और इससे पहले 2013 में सेम इसी तरह की यहाँ पर पॉइंट था, 11, 12, 13, ये एक लंबा सा पीरियड था। और यहाँ भी अगर आप देखोगे तो सेम इसी तरह का हमारा एक पैटर्न था कि पूरा यहाँ से एक कप बना, फिर उसके बाद एक हैंडल बना, फिर उसके बाद में एक और हैंडल बना।
एंड विद इन यहाँ पर हमारा ये कप विद हैंडल पैटर्न भी बना जो छोटा सा था। तो ये एक तीन सिमिलैरिटी है। यहाँ पर अगर देखोगे पहले पैटर्न बना, उसके बाद में यहाँ पे एक अच्छी सी रैली आई और ये अच्छी बड़ी रैली थी। अगर हम लाइफ टाइम हाई के ऊपर की बात करने लगे तो कितनी रैली थी हम यहाँ पर देख सकते हैं। This is almost forty three percent upside in the Nifty in next one year और फोर uh, मंथ्स के आसपास में। तो ये अच्छा बड़ा अपसाइड था 43 परसेंट के आसपास का। यहाँ पर अगर हम 16 के बाद की बात करने लगे, जो 2017 में rally I, that was also a very good rally. और यहाँ पर जो हाई तक पहुंचा ये भी 40 परसेंट के आसपास की रैली थी और ये काफी लंबे टाइम तक रैली चली अपसाइड डाउन साइड के साथ में। और अपसाइड डाउन साइड के साथ में अगर रैली चलती है तो उसमें हम ज्यादा पैसा बना पाते हैं, क्योंकि अगर लगातार सिर्फ अपसाइड में रैली है तो बहुत सारे प्रॉफिट बुक होने के बाद में री एंट्री का मौका नहीं मिलता, लेकिन अगर स्विंग्स के साथ रैली आती है तो वहां पर री एंट्री का भी मौका मिलता है। उसके बाद में यहां पर भी सेम इसी तरह का पैटर्न बनता हुआ बिल्कुल साफ नजर आता है। अब यहां पर एक और सिमिलैरिटी मैं आपको इन तीनों पैटर्न में दिखाता हूं। वो सिमिलैरिटी क्या है, ये तो हमने देख ही लिया कि जब भी इस तरह का पैटर्न बनता है उसके बाद जो रैली आती है वो 40 परसेंट के आसपास की रैली आती है। और करंट में भी अगर हम 40 परसेंट की रैली को यहां पर देखने लगे over a period of next one two years, तो हमारा जो टारगेट निकल कर आता है वो ऑलमोस्ट 24,000 के आसपास का निकल कर आता है nifty का। और अभी सेवनटीन थाउजेंड का यहाँ पर ये यहाँ पर करंट प्राइस है nifty का। अब यहाँ जो एक और सिमिलैरिटी है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। मैं एक बार सारे यहाँ से सारी ड्राइंग्स यहाँ से रिमूव कर देता हूँ जस्ट फॉर द क्लैरिटी. और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फिलहाल क्या हुआ कि 300 डे मूविंग एवरेज के नीचे यहाँ पर पूरा ये पैटर्न बनकर नीचे आया, यहाँ पर नीचे आकर इसने कंसोलिडेट किया, बॉटम बनाया, बॉटम बनाने के बाद में ऊपर गया और जब इसने यहाँ पर सेम लेवल को टच किया, सेम लेवल जो हाईएस्ट एवर प्राइस था उसको टच करने के बाद में वापस से ये 300 डे मूविंग एवरेज को टच किया इसने अभी फिलहाल। तो ये यहाँ पर कितनी चीजें हैं, यहाँ पर दो चीजें हैं, बेसिकली तीन चीजें हैं कि 300 डे मूविंग एवरेज के नीचे आकर ट्रेड करना, आ, तो ये फर्स्ट पॉइंट है। सेकंड पॉइंट क्या है कि लाइफ टाइम हाई पर जाना और सेम लेवल पर पहुंचना। यहाँ पर लाइफ टाइम हाई ये था और उसके बाद में दोबारा से लाइफ टाइम हाई पर यहाँ पर पहुंचना। एंड थर्ड पॉइंट है कि 300 डे मूविंग एवरेज को वापस से आकर टच करना, राइट। तो ये तीन पॉइंट्स हैं। इससे पहले अगर हम यहाँ पर जाते हैं जो 2016, 15 और 16 का यहाँ पर फॉल था, तो यहाँ पर भी आपको सेम चीज नजर आएगी। सबसे पहले 300 डे मूविंग एवरेज के नीचे आकर ट्रेड करना, so this is the first point. Second point हमारा क्या है कि सेम लेवल पर लाइफ टाइम हाई को जाकर टच करना, आ, तो ये हमारा सेकंड पॉइंट है। जैसे यहां पर आपने देखा this is the second point, और सेकंड पॉइंट में आ, यहां पर लाइफ टाइम हाई था, इस सेम लाइफ टाइम हाई को इसने यहां पर टच किया। और उसके बाद में थर्ड पॉइंट क्या है, थर्ड पॉइंट है कि लाइफ टाइम हाई को टच करने के बाद में Same 300 day moving average को आकर वापस से टच करना, ये हमारा थर्ड पॉइंट है। तो जब इसने थर्ड पॉइंट सेम तरीके से टच किया, ध्यान से समझना, उसके बाद में यहाँ पर फोर्थ पॉइंट क्या है? Fourth point is a big rally, that is 40% up move, that is the fourth point. अब यहाँ पर अगर हम सेम बात करने लगे, पहला पॉइंट हमारा सेम मैच हो गया, सेकंड पॉइंट हमारा सेम हो गया, थर्ड पॉइंट हमारा सेम है, एंड फोर्थ पॉइंट में हमें क्या नजर आता है? फोर्थ पॉइंट में हमें यहाँ से सीधा सीधा 40% का यहाँ से रैली नजर आती है 24,000 को लेकर, जो 24,000 के आसपास हमारा पहुँचना चाहिए। So this is the fourth point. और ये एक्चुअल में मार्केट इसी तरीके से काम करती है, क्योंकि जो भी हमारे कमजोर हैंड्स हैं, जो रिटेलर्स में कमजोर पॉइंट मीन्स कमजोर पार्टिसिपेंट्स हैं, वो यहाँ पर डर के मारे निकल रहे होते हैं उस टाइम पर, और डर के मारे निकलने के बाद में आ, उनके बाद आ, वो निकल जाते हैं और यहाँ से सीधी सीधी रैली आ जाती है। तो ये ऐसे ही होता है। इससे पहले भी अगर हम देखें, जो इससे पहले हमारी एक रैली आई, तो यहाँ पर भी आपको सेम चीज नजर आएगी। So what is the first point? First point is यहाँ पर 300 डे मूविंग एवरेज के नीचे आकर ट्रेड करना। What is the second point कि जो हाईएस्ट एवर प्राइस था यहाँ पर, उसके पास जाकर इसको टच करना, हाईएस्ट एवर प्राइस पर जाना। And what is the third point? Third point है हाईएस्ट एवर प्राइस को टच करने के बाद में वापस से 300 डे मूविंग एवरेज को टच करना। So this is the third point. यहां पर सिमिलैरिटी है, बिल्कुल सिमिलैरिटी है, एज इट इज सिमिलैरिटी है। और उसके बाद में क्या है, फोर्थ पॉइंट क्या है? फोर्थ पॉइंट है यहां से उसके बाद में एक अच्छी खासी रैली आना, जो 40% की रैली है। अब यहां पर थ्री इंस्टेंसेस है, तीन बार बिल्कुल सेम चीज हुई है। सबसे पहले हुई थी एक जब लंबा सा कंसोलिडेशन आया था 11, 12, 13 का, उसके बाद 40% की सेम इसी तरह का सेटअप बनाकर रैली आई। Step number one, step number two, step number one हमारा ये हो गया, स्टेप नंबर टू हमारा ये है कि लाइफ टाइम हाई को यहाँ पर टच करना, स्टेप नंबर थ्री वापस से रिट्रेस करना 300 डे मूविंग एवरेज तक, और स्टेप नंबर फोर है कि एक रैली आना। वापस से दोबारा से सेम प्रोसेस हुआ, step number one 300 day moving average के नीचे आकर ट्रेड करना, step number two life time high को टच करना, स्टेप नंबर थ्री रिट्रेस होकर 300 डे मूविंग एवरेज को टच करना, एंड स्टेप नंबर फोर वापस से एक बड़ी रैली आना। वापस से सेम चीज आपको यहां पर साफ साफ नजर आती है कि आ, सेम यहां पर पैटर्न है। अगर आप देखोगे स्टेप नंबर वन आ, हमारा स्टेप नंबर वन है थ्री हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड करना, step number two life time high को टच करना, स्टेप नंबर थ्री रिट्रेस करना थ्री हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के पास आकर, और स्टेप नंबर फोर क्या है? स्टेप नंबर फोर है यहां से रैली का आना, और यहां से रैली ट्वेंटी, अगर हम फोर्टी परसेंट रैली की बात करने लगे, लाइफ टाइम हाई से फोर्टी परसेंट रैली हमने हमेशा चेक की है, तो लाइफ टाइम हाई से 40% रैली हमारी आती है 24,000 से ऊपर आती है। क्योंकि अगर हम पहले भी चेक करने लगे तो एक बार वापस से चेक करते हैं कि जो रैली थी वो लाइफ टाइम हाई से 40% थी क्या। हमने लाइफ टाइम हाई को टच किया और यहां से 43%, 44% की रैली थी। यस, दिस वाज 44%, 43%। इसके बाद में यहां से जो रैली थी दिस वाज Forty percent life time high से लेकर यहां तक फोर्टी परसेंट रैली थी। तो ये दोनों रैली फोर्टी परसेंट थी और अभी जो रैली फोर्टी परसेंट नजर आती है लाइफ टाइम हाई से, वो कितना टारगेट नजर आता है एक बार हम वो देख लेते हैं। यहां से इसको रिमूव कर देते हैं जिससे थोड़ा सा अच्छा सा नजर आए, अच्छा सा मींस क्लैरिटी के साथ नजर आ जाए। तो फोर्टी परसेंट की रैली लाइफ टाइम हाई से हमारी नजर आती है, लगभग ये टारगेट हमारा निकल कर आता है फोर्टी परसेंट ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड और right now this is trading at seventeen thousand. तो करंट प्राइस से कितना रैली नजर आती है? करंट प्राइस से रैली है फिफ्टी थ्री परसेंट। आप ध्यान से समझो, करंट प्राइस से रैली 53% है और लाइफ टाइम हाई से 40% है। So now the target comes 26,300। ये 26,000 का कोई छोटा टारगेट नहीं है। अब इसके अगर अचीव होने में मैं कहता हूं तीन साल भी लगते हैं ना, तो जो इंडिपेंडेंट स्टॉक्स हैं, जितने भी नीचे पिटे हुए स्टॉक्स हैं, अगले दो साल में यहां से फुल बुल रन है और nobody is going to stop us, क्योंकि ये जो पैटर्न है इस तरह के कौन बनाता है? ये हमारे ऑपरेटर भाई बनाते हैं। अब ऑपरेटर को भाई कहना ये अच्छी बात है क्या? अगर मार्केट से ऑपरेटर निकल गया तो ऑपरेटर निकलने के बाद में मार्केट में ना इतनी गिरावट आएगी ना ही उसके बाद बढ़त आएगी। ये एक जनरल सी लीनियर ग्रोथ दिखाता रहेगा और लीनियर अगर बड़ी स्विंग्स के साथ मतलब वॉलेटिलिटी अगर मार्केट से निकल गई तो यहाँ पर बड़ा पैसा बनेगा कैसे? फिर तो ये फिक्स्ड डिपॉजिट जैसा ही पैसा बना कर देगा, या जितना नेट प्रॉफिट बढ़ा कंपनी का सिर्फ उतना ही पैसा बना कर देगा, यानी कि 10, 11, 12% के आसपास जो जीडीपी की ग्रोथ है इन्फ्लेशन के साथ, जो जीडीपी की ग्रोथ की बात होती है वो रियल होती है, यानी कि आफ्टर इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन के साथ suppose GDP growth is seven percent, inflation is five percent, तो टोटल जो जीडीपी बढ़ती है वो 12% से बढ़ती है इन्फ्लेशन को मिलाकर। लेकिन रियल टर्म्स में वो जो भी आंकड़े हमारे सामने आते हैं, जो नंबर्स हमारे सामने आते हैं वो होते हैं। तो जब हम बैक टेस्टिंग करते हैं ना तो बहुत सारी चीजें क्लियर होती हैं। यहाँ पर कभी भी मार्केट से डरकर भागने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, इसको समझने की जरूरत होनी चाहिए, इसको सीखने की जरूरत होनी चाहिए। यहाँ पर ऑनलाइन यूट्यूब वीडियोज में मैं सारी चीजें कवर करता हूँ। फाइव हंड्रेड प्लस सिक्स हंड्रेड के आसपास अभी तो वीडियोज हैं, यहाँ से भी सीखा जा सकता है। अपना नया ऑनलाइन बैच स्टार्ट हो रहा है अप्रैल में, आ, उससे भी सीखा जा सकता है। ऑनलाइन करने के बाद में यहाँ पर ऑफलाइन भी किया जा सकता है, जो आप बिल्कुल ही एक्सट्रीम हाई लेवल का है। और यहाँ पर सीखना इंपॉर्टेंट है। आपका मीन्स तरीका कुछ भी हो सकता है। Self study is good, college is good, personal tuition is good and dedicatedly specific tuition is also good, जिसको मेंटरिंग कहते हैं बेसिकली। तो यहाँ किसी भी रास्ते को अपनाया जा सकता है। मैं कहता हूँ सारे ही रास्ते को अपनाओ, आ, क्योंकि सीखे बिना मार्केट में कुछ रखा नहीं है। और अगर सीखने के बाद में हम यहाँ पर आ, एक वेल्दी इंसान बन सकते हैं तो आ, उसमें फिर बुराई क्या है? आ, क्योंकि आईआईएम करने के लिए भी तो पैसे खर्च किए जाते हैं। यहाँ समझ, ये समझ की एक बात है। हम में से काफ़ी लोग कह सकते हैं विवेक भाई आ, आ, सीखने के लिए पैसे खर्च करना जरूरी है क्या? बिल्कुल जरूरत नहीं है। My all YouTube videos are free of cost, I don't charge anything. You just need to give me a lot of blessings इसके बदले में, उससे ज्यादा कुछ नहीं। आप सीखते रहिए, मैं सिखाता रहूंगा, यहाँ वीडियो बनाता रहूंगा। आप शेयर करते रहिए, लाइक करना, सब्सक्राइब करना फॉर मोर वीडियोज। और कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।